नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Gargi classes पर। करंट अफेयर्स की क्लास की पीडीएफ 31 मई 2020 तक पहले की तरह आपको हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड करने को मिलती रहेंगी। और अब आपकी सुविधा को ध्यान में रखते हुए इस प्रोसेस में थोड़ा सा चेंज किया गया है और 31 मई 2020 के बाद से ये जो पीडीएफ हैं आपको 15-15 दिनों के अंतराल से मैगजीन फॉर्मेट में उपलब्ध होती रहेंगी, जिससे कि आपको कंप्लीट मैटर एक ही जगह पर मिल सके और साथ ही आपको जो पढ़ने में भी इसमें सुविधा हो सके। तो इसी को ध्यान में रखते हैं ये जो नई प्रोसेस है वो शुरू की जाएगी 31 मई के बाद में। तो शुरू करते हैं हम आज 30 मई 2020 के प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों पर आधारित क्लास के टॉपिक्स, जिसके अंतर्गत सबसे पहला जो पॉइंट है वह है वित्त मंत्री की अध्यक्षता में 22वीं वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बैठक आयोजित की गई। 28 मई 2020 को केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण ने वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बैठक की अध्यक्षता की और इस बैठक के अंदर वर्तमान घरेलू और वैश्विक आर्थिक आर्थिक स्थिति, इसके अलावा वित्तीय कमजोरियों के मुद्दों, सूक्ष्म वित्तीय संस्थानों की तरलता, गैर बैंकिंग वित्तीय निगमों और नियामक प्रतिक्रियाओं आदि की समीक्षा की गई। परिषद ने इसमें यह भी बताया कि कोविड नाइन्टीन ने वैश्विक वित्तीय प्रणाली के लिए एक बड़ा खतरा उत्पन्न कर दिया है और इससे उबरने के अंदर जो समय है वो अनिश्चित रहेगा, यानी काफ़ी लंबा समय इसमें लग सकता है। अब वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद के बारे में बात करें तो वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद भारत सरकार के द्वारा गठित एक सर्वोच्च निकाय है। इसका जो विचार है वह वर्ष 2008 में तत्कालीन आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन की समिति के द्वारा दिया गया था। और इस परिषद की जो स्थापना है वर्ष 2010 के अंदर तत्कालीन वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी के द्वारा की गई थी। इसमें आरबीआई के गवर्नर, मुख्य आर्थिक सलाहकार, सचिव, सेबी यानी stock exchange bureau of board of India यानी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, इसके अलावा आईआरडीए जिसे बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण या insurance regulatory and development authority भी कहा जाता है। इसके अलावा PFRDA, pension fund regulatory and development authority और आईबीबीआई के चेयरमैन इस परिषद के अंदर शामिल होते हैं और वित्त मंत्री इस बैठक की अध्यक्षता करते हैं। अब बात करते हैं हम इस परिषद के कार्यों के बारे में। तो यह जो परिषद है यह वित्तीय क्षेत्र के विकास, इसके अलावा वित्तीय स्थिरता, अंतर्नियामक समन्वय, वित्तीय समावेशन, वित्तीय साक्षरता, इस प्रकार के कार्यों को पूर्ण करती है। और इसके अलावा ये जो परिषद है भारत के इंटरनेशनल इंटरफेस जैसे कि financial action task force FATF जिसे कहा जाता है, उसके साथ भी समन्वय करती है। वित्त मंत्री के पास में समय समय पर परिषद के कार्यों को बदलने की शक्तियां भी होती हैं और वर्तमान में ये जो परिषद है कोविड नाइन्टीन के द्वारा प्रस्तुत किए गए वित्तीय मुद्दों से निपटने के लिए काम कर रही है। एनपीसीआई अर्थात national payment corporation of India ने पाई नामक artificial intelligence virtual assistant launch की है। 27 मई को national payment corporation of India ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित एक चैटबॉट लॉन्च किया है जिसे पाई का नाम दिया गया है। और इस चैटबॉट का जो उद्देश्य है भारत में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देना है। अब ये जो वित्तीय समावेशन को हमने इसी चैप्टर, इसी क्लास में दो बार दो बार पढ़ा है, तो इसके बारे में हम थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो जो वित्तीय समावेशन, ये इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि वित्तीय समाज समावेशन जो है वो समाज के पिछड़े और कम आय वाले लोगों को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने के करता है और साथ ही ये जो सेवाएँ हैं उन लोगों को वहन करने योग्य मूल्य यानी अफोर्डेबल प्राइस पर उपलब्ध करवाने का कार्य भी करता है। ये वित्तीय समावेशन कहा जाता है इसे। इसके जैसे हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो जो हर तबके को ऋण सुविधा उपलब्ध करवाना, इसके अलावा उनको भुगतान सुविधाएँ उपलब्ध करवाना, धन प्रेषण सुविधाएँ और इसके अतिरिक्त जो अफोर्डेबल इंश्योरेंस सर्विस, इस तरह की जो सेवाएँ हैं वो वित्तीय समावेशन के दायरे में आती हैं। पीएआई को 24/7 इस्तेमाल किया जा सकता है और यह जो एनपीसीआई उत्पादों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। इसके उपयोगकर्ता टेक्स्ट या आवाज़ के माध्यम से प्रश्न भेज सकते हैं। प्रश्न भेजने के लिए जो उपभोगकर्ता उपभोगकर्ता है, ये सॉरी उपयोगकर्ता है, वो रुपए, एनपीसीआई, यूपीआई आदि वेबसाइटों का उपयोग करेंगे। वर्तमान में पीएआई अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध है और जल्द ही इसे अन्य भाषाओं के अंदर भी लॉन्च कर दिया जाएगा, क्योंकि भारत के अंदर विभिन्न राज्यों के अंदर आप जैसा कि जानते हैं कि बहुत सी भाषाएं बोली जाती हैं। 22 भाषाएँ हमारे संविधान के अंदर जो रजिस्टर्ड हैं, तो अन्य भाषाओं के अंदर भी इन्हें लॉन्च किया जाएगा, जिससे कि स्थानीय लोगों को इस एप्लीकेशन को, सॉरी, इस सुविधा को काम में लेना और आसान होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित इस चैटबॉट को बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप कोरोवर ने बनाया है। राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी National Payment Corporation of India जो एनपीसीआई है, वह भारत की, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम भारत में खुदरा भुगतान से संबंधित कार्य करता है और इसे भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा प्रमोट किया जाता है। इसकी स्थापना वर्ष 2008 के अंदर गैर लाभकारी संस्था के रूप में की गई थी। भारत के स्वदेशी पेमेंट कार्ड जो रुपए है उसके विकास के अंदर एनपीसीआई की एक बड़ी भूमिका रही थी, यानी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी। अब इसके द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं के बारे में बात करते हैं तो इसके अंदर जो सेवाएं हैं जिनमें सबसे पहले ये भारत बिल पेमेंट सिस्टम, यह वन स्टॉप बिल बिल भुगतान प्रणाली है। इसके अलावा भारत क्यूआर जो एक कोड है, एक क्यूआर कोड है जिसे भुगतान में आसानी और इंटर ऑपरेबिलिटी ऑपरेबिलिटी के लिए विकसित किया गया है। इसके अलावा जो भीम ऐप जिस जो इंटीग्रेटेड पेमेंट इंटरफेस के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन है, आईएमपीएस जिसका पूरा नाम इमीडिएट पेमेंट सर्विस है, यानी तत्काल भुगतान सेवा। यह real time inter banking payment system है जो कि नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड के माध्यम से के अनुसार किया जाता है। इसके अलावा फास्टैग, जो कि फास्टैग के बारे में आपने अभी सुना होगा, काफ़ी इसके बारे में जानकारी होगी आपको कि ये फास्टैग जो टोल टैक्सेज हैं इस तरह की जो सेवाओं के अंदर काम में लिया जा रहा है। इसके अतिरिक्त है रुपे, जो रुपे जो एटीएम कार्ड का एक जिसे हम कह सकते हैं एटीएम कार्ड का एक प्रकार है। इसके अलावा एकीकृत भुगतान इंटरफेस यानी यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, इस तरह की ये जो सुविधाएं हैं वो एनपीसीआई के द्वारा प्रदान की जा रही हैं। वित्त मंत्री ने instant Aadhaar based e KYC launch की है। 27 मई 2020 को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने instant Aadhaar based e KYC launch की और ये जो सुविधा है उन पैन आवेदकों के लिए उपलब्ध होंगी जिनके पास में वैध आधार संख्या है, जिनके पास में एक अपना आधार कार्ड है, वैलिड जो आधार नंबर जिनके पास में है और उनके पास में आधार के साथ में रजिस्टर्ड एक मोबाइल नंबर भी होना चाहिए। और पैन आवंटित करने की जो प्रक्रिया है वो कागज़ रहित और मुफ्त भी है, यानी अप्ली अप्लाई करने में किसी प्रकार का इसमें कोई चार्ज नहीं होगा। और ये आप इस इमेज के अंदर पैन कार्ड का एक जो सैंपल देख पा रहे हैं। तो अब केंद्रीय बजट के बारे में बात करें तो instant Aadhaar based e KYC को वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2020-21 के अंदर पेश किया गया था। उन्होंने घोषणा की थी कि आवेदन फॉर्म भरने की आवश्यकता के बिना तुरंत एक प्रणाली प्रदान की जाएगी जो पैन यानी परमानेंट अकाउंट नंबर प्रदान करेगी। अब ये क्या है परमानेंट अकाउंट नंबर नंबर ये एक स्थायी खाता संख्या जो कि 10 अंकीय अल्फा न्यूमेरिक संख्या है जिसके अंदर जो कि आयकर विभाग के द्वारा जारी की जाती है। यह आयकर विभाग को व्यक्ति के लेन देन को विभाग के साथ जोड़ने में सक्षम बनाता है, यानी व्यक्ति के जो बैंकिंग या अन्य जो लेन देन है उनको आयकर जो विभाग है उसके साथ में साझा करता है और इस लेन देन के अंदर TDS, TCS, payment of tax और आय रिटर्न और अन्य जो निर्दिष्ट लेन देन है वे इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। इस तरह से जो आयकर विभाग है हमारे जो जितने भी लेन देन हैं उन, उनमें सीधे तौर पर वह उस, उससे जानकारी प्राप्त करता है। संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रत्येक वर्ष 29 मई को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के द्वारा संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी International Day of United Nations Peace Keepers मनाया जाता है। वर्ष 2020 के लिए इसकी जो थीम है वह है वीमेन इन पीस कीपिंग एक की टू पीस। ये इसकी इस वर्ष की थीम रही है। यह जो थी इस वर्ष की जो थीम है महिला शांति और सुरक्षा पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव संख्या 1325 को अपनाने की जो बीसवीं वर्षगांठ है उसे चिन्हित करती है। इस उद्देश्य, इस दिवस का जो मुख्य उद्देश्य है वो शांति स्थापना के लिए शहीद शहीद हुए जो व्यक्ति हैं, सैनिक हैं, उनको याद करना है और उनके प्रति सम्मान व्यक्त करना इसका उद्देश्य है। अब इसके प्रमुख बिंदुओं के बारे में बात करें तो ये जो यूएन शांति मिशन है इसका जो गठन है सबसे पहले वह 29 मई 1948 को किया गया था और यह तब किया गया था जब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने मध्य पूर्व में संयुक्त राष्ट्र के सैन्य पर्यवेक्षकों की एक छोटी टुकड़ी टुकड़ी को तैन की तो जो तैनाती है उसे अधिकृत किया गया था। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर ये जो संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन है इसका संचालन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के द्वारा किया जाता है। यह दिवस वर्ष 2003 में पहली बार मनाया गया था और प्रत्येक शांति मिशन जो सुरक्षा परिषद के द्वारा अधिकृत होता है, जैसा कि आपको बताया कि इस, इसके अंदर जो इसका संचालन है वो यूएनएससी यानी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियानों के लिए वित्तीय संसाधन जुटाने की सामूहिक जिम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य राष्ट्रों की होती है, यानी सभी देशों को इसके अंदर अपना योगदान देना होता है। संयुक्त राष्ट्र का चार्टर है उसके अनुसार प्रत्येक राष्ट्र वैश्विक शांति के लिए अपने संबंधित हिस्से का भुगतान करने के लिए कानूनी रूप से बाध्य है, ऐसा संयुक्त राष्ट्र के चार्टर यानी उनके संविधान के अंदर लिखा हुआ है। इसके अलावा जो संयुक्त राष्ट्र के शांति रक्षकों के अंदर मुख्य रूप से सैनिक, पुलिस अधिकारी और नागरिक कर्मी शामिल हो सकते हैं। तो इस तरह से ये इसके अंदर कार्य करने वाले होते हैं और ये जो संयुक्त शांति सेना को जो ये योगदान दिया जाता है सदस्य राष्ट्रों के द्वारा, ये स्वैच्छिक आधार पर दिया जाता है, अर्थात उन्हें स्वेच्छा से यह योगदान देना होता है। शांति अभियानों के नागरिक कर्मचारी संयुक्त राष्ट्र सचिवालय के द्वारा भर्ती और तैनात किए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय सिविल सेवक कहलाते हैं। और यूएन शांति सेना संघर्ष से युक्त देशों में स्थायी शांति स्थापित करने में मदद भी करती है। इसके अतिरिक्त संयुक्त राष्ट्र शांति सेना मिशन का जो आरंभ है वर्ष 1948 में तब किया गया था जब इसने अरब इजराइल युद्ध के दौरान युद्ध विराम का पालन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। संयुक्त राष्ट्र की जो शांति रक्षा मिशन है उसकी तीन बुनियादी सिद्धांतों का ये पालन करता है, यानी इसके जो इसके जो सिद्धांत हैं उनकी बात करते हैं तो सबसे पहला है इसमें शामिल सभी पक्षों की सहमति का ख्याल रखना। इसके अलावा शांति व्यवस्था कायम करने के दौरान निष्पक्ष बने रहना, यानी किसी का भी पक्ष न लेना। तीसरी बात, आत्मरक्षा और जनादेश की रक्षा के अलावा किसी भी स्थिति में बल का प्रयोग नहीं करना, ये इस सेना के प्रमुख उद्देश्य होते हैं। मध्य प्रदेश में जल विद्युत परियोजनाओं और बहुउद्देशीय परियोजनाओं का वित्त पोषण। हाल ही में ऊर्जा वित्त निगम यानी पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन या पीएफसी ने Narmada basin project company limited के साथ में एक समझौता किया है। अब ये समझौता किसके लिए किया गया है? इस समझौते के अंदर जो मध्य प्रदेश में बाईस हज़ार करोड़ रुपए की 225 मेगावाट क्षमता वाली पन बिजली परियोजनाओं और बहुउद्देशीय परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए समझौता यह किया गया है। अब इसके प्रमुख बिंदुओं की बात करें तो जो ऊर्जा वित्त निगम है वह केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है और भारत की अग्रणी एनबीएफसी यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन भी यह है। नर्मदा बेसिन प्रोजेक्ट कंपनी जो लिमिटेड है, Narmada basin project company limited Madhya Pradesh सरकार के पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है, यानी इस पर पूरी तरह से सरकार का नियंत्रण है। और यह समझौते के तहत वित्त पोषण की जाने वाली कुछ प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजनाओं के बारे में बात करें तो उनमें से हैं बसनिया बहुउद्देशीय परियोजना ढिंडोरी, चिंकी बोरस बहुउद्देशीय परियोजना नरसिंहपुर रायसेन होशंगाबाद, इसके अलावा शक्कर पेंच लिंक नरसिंहपुर छिंदवाड़ा और दूधी परियोजना छिंदवाड़ा होशंगाबाद आदि। इस प्रकार की जो परियोजनाएं हैं जिनमें ये जो एन बी बी सी एल और इसके अलावा जो ऊर्जा वित्त निगम है वे इसके इनके लिए समझौता कर रहे हैं। स्पेक्ट्रिन और एक्सॉन क्या है, इनके बारे में हम बात करेंगे।
केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्थान रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने IISER Pune और पेरिस की डेट्रॉइट यूनिवर्सिटी के साथ में किए गए शोध में इस बात का पता लगाया है कि जो एक्सॉन में मौजूद स्पेक्ट्रिन जो होते हैं वो खिंचाव के कारण होने वाली क्षति से बचाने के लिए रक्षा कवच अर्थात शॉक ऑब्जर्वर की तरह कार्य करते हैं। स्पेक्ट्रिन एक्सॉन में उपस्थित लचीले रॉड के आकार के जो अणु पाए जाते हैं। अब क्या है इनके बारे में बात करते हैं। तो एक्सॉन जो है वो तंत्रिका कोशिकाओं के अंदर लंबे ट्यूबुलर एक्सटेंशन जो होते हैं जो कि लंबी दूरी तक विद्युत संकेतों को प्रसारित करते हैं और मनुष्यों के मामले में यह संकेत एक मीटर तक प्रसारित हो सकते हैं। इस तरह की जो दूरी में ये अंग हैं वो अन्य शारीरिक संचरण के दौरान बड़े खिंचाव या विकृति के अधीन होते हैं और ये शोध अध्ययन मनुष्य के सिर की चोटों के साथ साथ खिंचाव प्रेरित तंत्रिका चोटों से होने वाली संवेदना को समझने और उपचार में मदद कर सकता है। तो हमने जैसा कि जाना कि जो एक्सॉन है, एक्सॉन तंत्रिका कोशिकाओं के अंदर पाए जाने वाले एक ट्यूबुलर एक्सटेंशन होते हैं और उन्हीं के अंदर पाए जाते हैं ये जो स्पेक्ट्रम, तो ये इसके अंदर पाए जाते हैं जो कि इसको सहारा प्रदान करते हैं, शॉक ऑब्जर्वर की तरह ये कार्य करते हैं। खीर भवानी मेला भारत के केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में गांदरबल जिले के अंदर तुलमुल्ला गांव में इस वर्ष 30 मई 2020 को आयोजित होने वाले वार्षिक खीर भवानी मेले को कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जम्मू कश्मीर के धर्मार्थ ट्रस्ट के द्वारा रद्द कर दिया गया है। यह त्यौहार देश भर के लाखों हिंदू तीर्थयात्रियों के साथ विशेष रूप से कश्मीरी पंडित समुदाय के द्वारा गांदरबल जिले के प्रसिद्ध राज्ञणा देवी मंदिर के अंदर मनाया जाता था, जिन्हें स्थानीय रूप से माता खीर भवानी के नाम से भी जाना जाता है। यह जो त्यौहार है हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ माह की अष्टमी के दिन मनाया जाता है। खीर से तात्पर्य चावल का ऐसा हलवा है जो बसंत ऋतु के अंदर देवी को खुश करने के लिए अर्पित किया जाता है, जो खीर और ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये टेंपल का जो एक इमेज है, खीर भवानी मंदिर के जो मंदिर है उसका एक फाइल फोटो आपके सामने है। इसका महत्व महत्व के बारे में बात करें तो खीर भवानी मेला जो है कश्मीरी पंडित समुदाय के सबसे बड़े धार्मिक आयोजनों में से एक है और यह देखा गया है कि जो खीर भवानी जो मंदिर के चारों ओर झरने के पानी का जो रंग है कश्मीर घाटी की मौसम परिस्थितियों में परिवर्तन के साथ में अपने आप बदलता रहता है। तो ये यहाँ का एक प्राकृतिक चमत्कार कहा जा सकता है।
और अब हम बात करते हैं कश्मीरी पंडितों के के बारे में। जैसा कि आपको सभी को पता है कि कश्मीरी पंडित समुदाय, जिसे वर्ष 1990 के बाद में कश्मीर से वहाँ के स्थान, वहाँ के जो जो लोग हैं, मुस्लिम लोग हैं, उन्होंने अपनी जिहादी मानसिकता के चलते वहाँ से कश्मीरी पंडितों को वहाँ से भगा दिया था और इनके साथ में काफ़ी मार मारपीट, मारकाट की गई थी, इनकी हत्याएं की गई थी और इनके साथ में कई आपराधिक कृत्य भी किए गए थे। वर्तमान में कश्मीरी पंडित समुदाय दिल्ली और अन्य विभिन्न राज्यों के जो डिटेंशन सेंटर्स हैं उनके अंदर रहने को मजबूर है और 30 वर्षों से इनकी इस समस्या का अभी तक कोई समाधान नहीं किया गया है। और अब जम्मू कश्मीर से धारा 370 और 35 ए के हटने के बाद में इन कश्मीरी पंडितों के लिए इनके पुनर्वास और इनके जो जीवन को, जनजीवन को सामान्य करने के दिशा के अंदर जो एक पहल के लिए हमें एक जो उम्मीद है वो दिखाई दे रही है और लगता है कि आने वाले समय में इनका, इनकी इस समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। ये एक बहुत बड़ा जो ट्रांसफ़र था, मास ट्रांसफ़र, जो काफ़ी बड़े पैमाने पर यानी 30 लाख के करीबन कश्मीरी पंडितों को वहाँ से भागना पड़ा था और अब इसके, इनके पुनर्वास का समय नज़दीक है। तो अगला हमारा टॉपिक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने हर्बल रोड रोड्स प्रोजेक्ट को लागू किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के अंदर 800 किलोमीटर सड़क में हर्बल रोड रोड्स प्रोजेक्ट को लागू करने का निर्णय लिया है। इस परियोजना के तहत राज्य सरकार सड़क के दोनों ओर औषधीय मूल्यों वाले पौधों का रोपण करेंगी। यहाँ पर विशेष रूप से औषधीय पौधों का जिक्र किया गया है, जिसके अंदर मुख्य रूप से नीम, पीपल, सहजन और अन्य जो औषधीय पौधे हैं उनके बारे में बात की गई है। अब इसके बारे में और देखते हैं तो ये जो पौधे हैं औषधीय औषधियों के लिए कच्चा माल प्रदान करेंगे और साथ ही भूमि के कटाव को रोकने में मदद भी करेंगे, यानी इनसे दोहरा लाभ यहाँ मिल पाएगा। इस परियोजना के लिए 800 किलोमीटर की जो सड़क है उसे राष्ट्रीय और राज्य राजमार्ग के साथ में चुना गया है, यानी इसमें कुछ नेशनल हाईवेज भी होंगे और स्टेट हाईवे भी इनमें शामिल होंगे। यह परियोजना 18 जिलों में शुरू की गई थी और इस तरह की जो पहल है पहले ही Delhi Yamunotri state highway number 57 पर पहले ही इसे लागू किया जा सका, लागू किया जा चुका है और इसमें लगभग 34 किस्म के औषधीय पौधों को लगाया जाएगा।
अब इसके बारे में और बात करते हैं तो इस परियोजना का जो उद्देश्य है, घरों के अंदर बोनसाई और कैक्टस जैसे गैर देशी प्रजाति यानी विदेशी प्रजातियों के विकास को कम करना है। अब इसके लाभों के बारे में बात करें तो जैसा कि इसमें बताया गया, इसमें औषधीय पौधों को महत्व दिया जाएगा, इसमें प्रायोरिटी दी जाएगी। अब औषधीय पौधों के अंतर्गत आने वाला एक पौधा है ब्राह्मी, जिसका पौधा स्मृति को तेज करता है। इसके अलावा अश्वगंधा, जिसका उपयोग सामान्य जो कल्याण के लिए किया जाता है और ये विभिन्न जो दवाओं के अंदर इसका यूज किया जाता है। उल्लेखनीय है कि जो अश्वगंधा है उसे हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए अध्ययन में शामिल किया गया था और इसे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के विकल्प के रूप में भी देखा जा रहा है। और इसी के साथ हमारी आज की करंट अफेयर्स की क्लास के सभी टॉपिक्स कंप्लीट हुए हैं। और अब बारी है हमारे आज के प्रश्न की। आज का हमारा प्रश्न है, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी एनडीबी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आप अपना जवाब वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं। तो इसका सही जवाब है मार्कोस प्राडो ट्राइजो। ब्राज़ील के पूर्व उप अर्थव्यवस्था मंत्री मार्कोस प्राडो ट्राइजो को शंघाई स्थित नेशनल डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। उन्हें ब्रिक्स देशों के द्वारा स्थापित बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान के अध्यक्ष के रूप में अनुभवी भारतीय बैंकर जो के वी कामत है उनके स्थान पर नियुक्ति दी गई है। फाइनेंस मिनिस्टर जो निर्मला सीतारमण हैं उन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हाल ही में स्पेशल बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जो मीटिंग थी उसमें हिस्सा लिया था। भारत के जो अनिल किशोर हैं उन्हें इस सम्मेलन के दौरान एनडीबी यानी नेशनल डेवलपमेंट बैंक के अंदर उपाध्यक्ष के रूप में भी चुना गया था। तो ये थी इस टॉपिक से संबंधित जानकारी, संक्षिप्त जानकारी और, और अधिक डिटेल से जानने के लिए आप हमारी पिछली क्लास का जो वीडियो है उसे देख सकते हैं, जिसमें आपको इस टॉपिक के अलावा अन्य कई महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं उन पर आपको क्लास मिलेगी, डिटेल से क्लास मिलेगी। तो इसी के साथ में हमारी आज की करंट अफेयर्स की क्लास समाप्त होती है। अंत में आपसे जो रिक्वेस्ट है कि आप, आपके जो भी फीडबैक हैं, आपके जो भी सुझाव हैं, वो अमूल्य सुझाव आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर दें। Thank you.